सभी लोग दिवाली मना रहे हैं। आज है दिवाली। दीपावली की सभी को हार्दिक शुभकामनाएँ। दियों की रोशनी आप सभी की ज़िंदगी में खूब उजाला लाए और कहीं से भी अंधेरा आप लोगों की लाइफ में ना आ पाए राइट सो, आप लोग सभी अपने घरों में दिवाली सेलिब्रेट कर रहे हैं और मैंने भी दिए जला लिए हैं। लेकिन मैंने कुछ चीज़ें देखी तो मैंने सोचा कि बिल्कुल कुछ लोग दिवाली मना रहे हैं लेकिन कुछ लोग साथ साथ दिवाली के साथ साथ यूट्यूब पे क्या चल रहा है है ना? और कमेंट्स पे लाइक किए जा रहे हैं जो कि बड़ी दीदी यानी कि सपना के अगेंस्ट आ रहे हैं। आप समझ ही गए होंगे मैं किसकी बात कर रही हूँ। So friends welcome to my channel it's me Swati. कैसे हैं आप लोग? और सभी लोग बहुत अच्छे से दिवाली मना रहे होंगे और मैं भी थोड़ा बिज़ी हूँ, लेकिन जब जब मुझे बीच में टाइम मिल रहा है I am trying my best कि मैं अपना काम करूँ, क्योंकि ये रिएक्शंस बनाना इट्स माई जॉब चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो और इससे पहले वाला वीडियो अगर आप लोगों ने देख लिया है, जहाँ पे सपना ने बातों ही बातों में जो अपनी छोटी बहन मतलब वो तो छोटी बहन ही समझती थी, लेकिन उस छोटी बहन ने अपनी बड़ी बहन की बिल्कुल परवाह नहीं करी और कहीं ना कहीं, ठीक है, सपना चुप थी, सपना कोई वीडियो नहीं ला रही थी, लेकिन जब Shivi ने वीडियो लाई और फालतू झूठ झूठ बोल के उस पर एलिगेशंस लगाए और कहीं भी अपने हस्बैंड की गलतियों का कहीं भी ज़िक्र नहीं किया, हस्बैंड ने गाली गलौज दी, क्यों दी, आखिर क्या हुआ था, सपना ने क्यों तुम्हारे हस्बैंड को घर से निकाला था, आखिर ऐसा उस दिन क्या किया था तुम्हारे हस्बैंड ने, ये सब चीजें नहीं बताई। लेकिन हाँ, कहते हैं ना कि ठीक है चलो आज अगर हम लोग हमें इतना गालियां पड़ रही हैं और गालियों का इफेक्ट पड़ता है इन पे, सपना ने बोला है अगर इनको अच्छे कमेंट्स नहीं आते, इनको बहुत हेट मिलती है तो ये परेशान हो जाती हैं, राइट। तो मेरे को लगता है कि आपने क्या सोचा था कि सपना के पास आप जाओगे, है ना, और कुछ भी आप उसको बोल लोगे और उसके आपके हस्बैंड उसको गाली देंगे, अब्यूज करेंगे, वो चुप रहेगी। वो चुप ही थी। मुझे लगता है अगर उसके भाई ने अगर वीडियो नहीं डाला होता जहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग है ना, जो भी कॉल रिकॉर्डिंग सब रिएक्शन चैनल्स पे वायरल हो गई और उनके भाई ने भी वो वीडियो दोबारा से पब्लिक कर दिया है, जहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग, जहाँ पे इनके ससुर जी माफी मांग रहे हैं, राइट। मुझे लगता है कि थोड़ी सी भी शर्म होती तो ये अपनी चैनल पे आके इन सब चीजों के रिगार्डिंग माफी मांगती, लेकिन माफी तो दूर, मैंने अभी कुछ कमेंट्स पढ़े जहां पे मैडम हार्ट दे रही हैं। तो चलिए मैं कुछ कमेंट्स की बात करूंगी, उसके बाद मैं आगे कंटिन्यू करूंगी। तो कुछ मिनट पहले ही जो Shivi का रिसेंट वीडियो आया था उस पर एक कमेंट आया है, आई थिंक अभी 12 मिनट पहले, और उस पर इन्होंने हार्ट दिया है। तो मैं आपके सामने, और कुछ ऐसे लोग लिख रहे हैं ना कि फेक सपना और सपना नाटक कर रही है, सपना बहुत चालाक है। मुझे समझ नहीं आता कि मुझे अभी तक सपना चालाक क्यों नहीं लगी। और जो हाँ मैं एक, मेरे को एक और चीज़ कहनी थी, जो लोग आके बोल रहे हैं कि भाई आप सपना की चापलूसी कर रही हो, ये कर रही हो तो भाई मेरे को जिस दिन लगेगी सपना गलत, मैं यहाँ पे रिएक्शन में उसे गलत बोलूँगी। जब जहाँ मुझे वो सही लग रही है तो मेरे को अभी तक वो चालाक जो लोग कह रहे हैं नहीं दिखी। कॉल रिकॉर्डिंग के लिए लोग कह रहे हैं तो देखो, उसकी साथ जो भी चीज़ें चली है ना अभी तक, आप लोग एक भी सिचुएशन अपने पे रख के देख लो। आज वो अकेली है, उसे दुनिया का सामना करना है, लोग उसे पता नहीं किस, किन चीज़ों में फंसा दें। अगर वो पुलिस स्टेशन जाएगी तो पुलिस भी प्रूफ मांगती है, और अगर वो रिकॉर्डिंग कर रही है तो इसीलिए कर रही है। कोई उसकी बातों पे यकीन नहीं करेगा, उसके साथ कौन है है ना? कोई उसकी एक सिचुएशन भी अपने पे लेके देख लो, उसकी जगह रख के देख लो, ऐसे कोई रखना नहीं चाहेगा। लेकिन हाँ सपना मुझे कहीं भी चालाक नहीं दिखी है और पता नहीं लोग जो बोल रहे हैं कि नहीं सपना चालाक है, सपना चालाक है, कहाँ से चालाक है वो? कहाँ से चालाक है? आप देख देख ही रहे हैं उसकी लाइफ में खुद उसको हर कोई धोखा देने वाला निकल रहा है। शिवी जिसको उसने समझा था कि आ, मतलब बहन की तरह, छोटी बहन की तरह, है ना, अपने मन की बात, अपने मन के कितने उसने दुख सुख उसके साथ शेयर किए, लेकिन उसने भी खंजर घोप दिया, है ना। और मतलब कुछ भी कुछ भी यहाँ पे आके सपना के लिए बोला जा रहा है। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं वो कमेंट पढ़ती हूँ जो मैंने अभी कुछ देर पहले इनके चैनल पे, जिसमें शिवी ने खुद हार्ट भी दिया है। शिवी बहुत अच्छी लड़की है, छल कपट नहीं है उसमें। उस सपना की वजह से अपने हस्बैंड से लड़ रही थी ये, और उस सो कॉल्ड सपना ने क्या किया इसके साथ। बहुत शातिर औरत है सपना, किसी को कब इस्तेमाल करना है सपना से बेहतर कोई नहीं जानता। तो इस कमेंट पे जो शिवी हैं, यानी कि जो शिवी दीदी हैं, उन्होंने हार्ट दिया है। बाकी कुछ कमेंट्स पे और दे रही हैं, जहाँ पे फेक सपना लिखा है उसको हार्ट दे रही हैं। कई बार तो देखिए फेक आईडीज बना बना के भी कुछ कमेंट्स लिखे जा रहे हैं, है ना। लेकिन मैं यहाँ पे साफ साफ ये कहना चाहती हूँ कि अब आप हो गए हो एक्सपोज, राइट। आपके हस्बैंड ने गालियां दी, आपने एक बार भी अपनी वीडियो में जिक्र नहीं किया, लोग यही कह रहे हैं, उस बारे में आप क्यों नहीं बोल रही हैं? अगर सपना ने आ, घर से आपके हस्बैंड को निकाला, जो भी चीज़ें हुई थी, तो उस दौरान क्या चीज़ें आपके हस्बैंड ने करी थी, है ना। और आप उनके उसके ऊपर इतने जो एलिगेशंस इनडायरेक्टली आपने लगा दिए कि उस घर में बहुत कुछ होता था, कांड होते थे और मेरे पास प्रूफ है और मैं लाऊंगी। एक तरफ आप कहते हो मैं प्रूफ लेकर आऊंगी, एक तरफ फिर आप कहते हो कि मैं लीगल जाऊंगी, मैं यूट्यूब यूट्यूब नहीं करूंगी, जिसको करना है, जिसको डॉलर चाहिए वो करेगा। आप खुद देखो ना, सपना तो चैनल पे डाल ही नहीं रही थी videos, back to back one two three four five आपने ही अपने चैनल पे वीडियोस डाली है, है ना। और सभी को पता था वो जो वीडियो आपने बोला था, डाला था, वो सपना के लिए डाला था। हालांकि नेक्स्ट डे आपने आके बोला था नहीं वो सपना के लिए नहीं है, किसी और मेंबर के लिए मैंने वीडियो बनाई थी। तो आप तो एक्सपोज होते ही जा रहे हो, ठीक है। रेदर देन कि आप अपनी गलती रियलाइज करो, आपके हस्बैंड गलती रियलाइज करें, आपके खुद के ससुर रियलाइज कर रहे हैं भाई, क्या आप अपने ससुर को भी गलत बोल रहे हो? और मेन बात देखिए, जब कॉल रिकॉर्डिंग्स में हम सुनते हैं तो ये मैडम जी एग्री कर रही हैं, माफ़ी मांग रही हैं सपना दीदी से, है ना, माफ़ी। और जब वीडियो में आ रही है अपने चैनल पे तो भाई इनका एक अलग ही रूप दिख रहा है। हाँ जहाँ पे ये डरा रही हैं कि कॉल रिकॉर्डिंग्स करी है आपने आपने प्राइवेट कर दिया है, दोबारा से डाल दीजिए, जहाँ मुझे एविडेंसेस पहुँचाने थे मैं पहुँचा चुकी हूँ। अरे मैडम, आप जो लीगल लीगल कर रहे हो, लीगल की धमकी दे रहे हो, और भी पता नहीं क्या क्या धमकियाँ। आपके हस्बैंड ने डेथ थ्रेट सपना को क्या सोच के दिया? इस चीज का कोई जवाब नहीं है। गालियां क्या सोच के दी? ठीक है, आप अगर उसको सही में आ, मतलब अपने दिल पे हाथ रख के बोलो, आप जो बार बार उसको एहसान जताते हो कि हमने इतना किया, हमारी फैमिली ने इतना किया, आपको एक हम लोग ना मतलब चीजें लिखते हैं, ठीक है, चलो कि आपको सपना दी से कितना फायदा हुआ और सपना को आपसे कितना फायदा हुआ, ठीक है, तो उसमें भी सपना ही जीतेगी। इस सपना की वजह से आपका चैनल चल पड़ा, आपको व्यूज मिले, आपको बहुत फायदा हुआ है। सपना तो ये खुद बोल रही थी कि हाँ मैं इस चीज को मानती हूँ कि आप मुझे छोड़ने आते थे जब मेरी तबीयत खराब होती थी, मुझे है ना डॉक्टर के पास ले जाते थे, लेकिन इस चीज का एहसान भाई कब तक, आखिर कब तक बोलोगे आप? और जो लोग भी कमेंट कर रहे हैं फेक सपना, फेक सपना, देखिए मुझे लगता है कि सपना स्ट्रांग हो चुकी है। सपना की लाइफ में उसको यूज करके बहुत सारे लोग अपना चैनल चलाने की कोशिश कर रहे थे, आज भी कर रहे हैं, लेकिन सपना को मैंने जैसे पहले भी मैसेज दिया है कि कोशिश करिए कि यूट्यूब पे फ्रेंडशिप ना करें, आपको बहुत आगे आपका ही सोर्स ऑफ इनकम है। वैसे सपना ने एक और चीज़ बोली कि जो Shivi ने बोला था कि कुछ लोगों का है ना पालन पोषण ही सिर्फ यूट्यूब से होता है, मेरा ऐसा नहीं है, ठीक है। तो सपना का ये शायद आप ये जो सोर्स ऑफ इनकम है यूट्यूब जिससे रेवेन्यू आता है, आप ये भी छीनना चाहती हैं, है ना। और आप कह रही थी ठीक है आप पैसे वाले हो तो आप क्यों यूट्यूब पे वीडियोस डालते हो, आपको डालनी नहीं चाहिए फिर। अगर आपके पास बहुत पैसा है, पैसे का घमंड आप दिखाते हो, आप कहते हो मेरे को लाइफस्टाइल शेयर करनी है, मुझे अच्छा लगता है, तो मैं हमेशा से कहती हूँ अगर आपको करना है तो करिए, फिर उसको आप मोनेटाइज मत करिए, है ना। लेकिन सही चीज़ ये है कि कोई बोलता नहीं है, कोई भी ब्लॉगर नहीं बोलता है, सब यही कहते हैं हमारा शौक है, हमें अच्छा लगता है। मेमोरीज के लिए आप बोलते हो, मेमोरीज मेमोरीज के लिए तो आप कार्ड वगैरह यूज़ कर सकते हो, अपने फ़ोन में रखिए वीडियोस बना के। ऐसा नहीं है कि लोग जितने भी हैं वो उनको मेमोरीज रखनी होती है तब वो चैनल, काफ़ी लोग हैं जिनके चैनल नहीं है तो क्या उनके पास मेमोरीज नहीं होती, उनके पास फ़ोन में सेव होती है, कैमरे में सेव होती है पिक्चर्स, है ना। तो ये तो मत बोलिए कि मैं सिर्फ अपना लाइफस्टाइल दिखाने के लिए आती हूँ, नहीं। लोगों को पता है आपको पैसा कमाना है, आपको डॉलर कमाना है, और सपना को यूज़ करके बैक टू बैक वीडियोस डाली आपने। पहले तो आपके वीडियोस इतने जल्दी जल्दी नहीं आते थे क्योंकि आपको लगा चलो भाई सीजन है, इस टाइम वीडियोस डाल लो, सपना को आप गाली दे के बनाओगे वीडियोस, है ना। लेकिन आप कहीं ना कहीं इन सब चीज़ों में एक्सपोज हो चुके हो।
बाकी सपना भी समझ चुकी है कौन अच्छा दोस्त है, कौन बुरा, कौन अच्छा है, जो वाकई जिसको कोई फ़ायदा नहीं है। इसमें मैं लखन को कहूँगी, लखन ने हमेशा सपोर्ट किया सपना को, ठीक है, पुलिस स्टेशन भी गए थे एफआईआर कराने। और आप जैसे अभी कितने आएँगे उसकी लाइफ में तो सपना को डरने की ज़रूरत नहीं है। आज दिवाली है, दिवाली एंजॉय कर रही है अपने बच्चों के साथ, अपने मायके में है। एंड गुड न्यूज़ जो मैंने पिछले वीडियो में डाला था थंबनेल में आ, हो सकता है गुड न्यूज़ यही है कि उसके सास ससुर खून के रिश्ते भाई है ना वो अपनी पोतियों से अपनी बहू को वापस लेके चले जाएँ ससुराल। वीडियो आएगा तभी हम इसकी पुष्टि कर पाएँगे लेकिन जो उनके पड़ोसी भैया हैं जो चैनल है जिनका जिन्होंने स्टार्ट किया है जो वो जो डॉग है इनके घर में जो ऑगी और जेरी थे एक तो डेथ हो गई एक डॉग की तो उसका भी अपडेट देते रहते हैं। आंटी बहुत गुमसुम सी थी फेस्टिवल है वो लोग कहीं गए हैं कुछ गुड न्यूज़ आपको सुनने को मिलेगी। तो I hope Sapna और सपना की बेटियों को वापस शिवपुरी जो सपना का ससुराल है वहाँ पे बुलाया जाए और उसकी लाइफ में फिर से खुशियाँ आए। जब वीडियो आएगा मैं जल्दी से अपडेट लेकर आऊँगी और प्लीज़ है ना जो मैडम जी हैं जो भी शिवी जी मैं इनसे बोलना चाहती हूँ कि अब आप जितना आओगे जितना आप कह रहे हो ना कि मैं यूट्यूब यूट्यूब नहीं खेलूँगी मैं लीगली करूँगी तो लीगली आप जाओ ठीक है? सपना ने तो बोला है कि मैं खुल के आऊँगी ठीक है? आप जहाँ मुझे बुलाओगे फ़ोन कर देना मैं वहाँ पे पहुँच जाऊँगी। और सब अब देखिए जब केस होते हैं या जो जो चीज़ें होती हैं जो जज होते हैं जो वकील होते हैं वो दोनों तरफ़ क्वेश्चंस करेंगे। तो आपसे भी पूछा जाएगा भाई आपके हस्बैंड ने गालियाँ क्यों दी अब्यूज क्यों किया आखिर ऐसा क्या किया था? तो सपना भी मुँह खोलेगी फिर है ना? तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching and once again happy Diwali. बहुत बहुत दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और अगर वीडियो अच्छा लगा तो आप लोग प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाइएगा। Thank you so much bye bye take care.
हाँ मुझे गुस्सा किस बात का आ रहा है?